जय हिंद दोस्तों, वंदे मातरम। तो वही फाइनली वो दिन आ ही गया जिसका कि सभी को बेसब्री से इंतजार था। भोला अब से कुछ ही देर में थिएटर्स में रिलीज कर दी जाएगी, लेकिन इसको लेकर जो एडवांस रिपोर्ट सामने आई है वो कहीं से कहीं तक भी इस तरफ इशारा नहीं कर रही कि Ajay Devgn की भोला दृश्यम टू की सक्सेस को एक बार फिर से रिपीट कर पाएगी। सब कुछ डिपेंड करने वाला है भोला की वर्ड ऑफ माउथ पब्लिसिटी के ऊपर। अगर इसकी माउथ पब्लिसिटी अच्छी होती है तो शायद ये मूवी एक बार चल जाए, वरना इस मूवी का जो ओपनिंग डे कलेक्शन निकल कर सामने आ रहा है वो कहीं से कहीं तक भी इस बात को जस्टिफाई नहीं कर रहा है कि ये मूवी क्या करने वाली है। Ajay Devgn और तब्बू स्टारर भोला रामनवमी के मौके पर 30 मार्च को सिनेमाघरों में रिलीज हो रही है। अजय इस फिल्म से चौथी बार बतौर डायरेक्टर भी पर्दे पर अपना दम दिखाने जा रहे हैं। कोशिश यही है कि पिछली रिलीज दृश्यम 2 की तरह इस बार भी बॉक्स ऑफिस पर अजय और तब्बू की जोड़ी धमाल मचाए। लेकिन एडवांस बुकिंग के जो आंकड़े सामने आ रहे हैं और फिल्म को लेकर जिस तरह का माहौल बस बना हुआ है, उससे कम से कम ओपनिंग डे पर तो ऐसा कुछ होता नजर नहीं आ रहा। हाँ, इतना जरूर है कि भोला पहले दिन दहाई के आंकड़े में कमाई जरूर करे। भोला आज यानी कि गुरुवार को रामनवमी के मौके पर रिलीज हुई। देश के कई राज्यों में इस दिन छुट्टी का फायदा फिल्म को जरूर मिलेगा, लेकिन इसके साथ ही रमजान के कारण इसे घाटा भी होगा। जो फैंस रोजा रखते हैं वो फिल्म देखने नहीं पहुंचेंगे। हालांकि फिल्म के पास आगे वीकेंड पर खुलकर कमाई करने का पूरा मौका है, क्योंकि इस वक्त बॉक्स ऑफिस पर पहले से मौजूद भीड़ जॉन विक 4, तू झूठी है मक्कार और मिसेस चैटर्जी वर्सेस नॉर्वे में वो अब दम नहीं बची। ऐसे में भोला अपनी कमाई खुलकर कर पाएगी। कुल मिलाकर पूरा का पूरा दारोमदार अब दर्शकों पर ही है। यदि उन्हें ये फिल्म पसंद आती है तो कमाई की बरसात होगी और अगर पसंद नहीं आती है तो आप समझ सकते हैं कि बॉलीवुड को एक और झटका ही लगेगा। बात करें भोला की एडवांस बुकिंग रिपोर्ट की तो ये बहुत अच्छी नहीं है। रिलीज से 11 दिन पहले ही मेकर्स ने इसकी एडवांस बुकिंग शुरू कर दी थी, लेकिन ओपनिंग डे के लिए मंगलवार तक महज 13,000 के करीब ही टिकट्स बिके थे। हालांकि बुधवार को टिकट्स के एडवांस बुकिंग में तेजी आई और ताज़ा रिपोर्ट बताती है कि बुधवार तक करीब करीब 40,000 टिकटों की बिक्री हो चुकी है। इस तरह भोला ने एडवांस बुकिंग से बुधवार तक करीब 1.25 करोड़ रुपए की कमाई कर ली थी। बुधवार को भी एडवांस बुकिंग हो रही है और अगर यह आंकड़ा 2 से 2.25 करोड़ के आसपास तक पहुंचता है तो थोड़ा ठीक ठाक रहेगा। ये मूवी दृश्यम 2 के मुकाबले काफ़ी कम मतलब एडवांस बुकिंग में निकाली है पैसे। दृश्यम 2 ने रिलीज से पहले ही एडवांस बुकिंग में 6.5 करोड़ रुपए की कमाई कर ली थी। भोला असल में लोकेश कनगराज की तमिल फिल्म कैथी का हिंदी रीमेक है। हालांकि दृश्यम 2 भी इसी नाम की मलयालम फिल्म का रीमेक थी, लेकिन भोला के साथ समस्या यह भी है कि कैथी हिंदी वर्जन में करीब एक साल से ओटीटी प्लेटफॉर्म पर मौजूद है। ऐसे में हिंदी का एक बड़ा दर्शक वर्ग पहले ही ओरिजिनल फिल्म देख चुका है। कैथी की गिनती तमिल की कल्ट फिल्मों में होती है। हालांकि Ajay Devgn ने रीमेक करते हुए इसे बड़े विशाल कैनवास पर तैयार किया है। हाई ऑक्टेन एक्शन सीन्स डाले हैं, वीएफएक्स पर भरपूर इस्तेमाल किया गया है। इन कारणों से फिल्म थ्री डी और फोर डी एक्स वर्जन में देखने में ज़्यादा अच्छी लगेगी। भोला का बजट 100 करोड़ रुपए के आसपास बताया जा रहा है। ऐसे में फिल्म को हिट होने के लिए कम से कम 110 से 115 करोड़ रुपए तो कमाने ही पड़ेंगे। फिल्म में Ajay Devgn और तब्बू के साथ साथ संजय मिश्रा, दीपक डोबरियाल, गजराज राव, विनीत कुमार और मकरंद देशपांडे भी हैं। इस फिल्म को Ajay Devgn फिल्म्स के साथ ही Reliance entertainment, T series films और ड्रीम वॉरियर ने मिलकर प्रोड्यूस किया है।
भोला के टीजर और ट्रेलर को काफ़ी पसंद किया गया था। ऐसे में शुरुआती अनुमान जो लगाए जा रहे थे इस मूवी को लेकर, उनमें बताया जा रहा था कि फिल्म ओपनिंग डे पर 20 से 25 करोड़ के आसपास आसानी से कलेक्ट कर लेगी। लेकिन जिस तरह एडवांस बुकिंग में दर्शकों को कम उत्साह में देखा गया, अब यही लग रहा है कि ये फिल्म ओपनिंग डे पर 13 से 15 करोड़ रुपए के आसपास ही कमाई कर पाएगी। इसमें अब सबसे बड़ा रोल Ajay Devgn के स्टारडम का रहने वाला है। फैंस फिल्म देखने सिनेमाघर पहुंचते हैं या नहीं, ये देखने वाली बात होगी। बहुत संभव है कि आगे वर्ड ऑफ माउथ के बूते पर फिल्म की कमाई बढ़े। वैसे दृश्यम 2 ने भी ओपनिंग डे पर 15 करोड़ रुपए का कलेक्शन किया था। दृश्यम 2 का टोटल नेट आंकड़ा 233 करोड़ रुपए। भोला की कहानी के केंद्र में जेल से रिहा हुआ एक कैदी है, जिसके बारे में किसी को बहुत ज़्यादा जानकारी नहीं है। वो रिहा होने के बाद अनाथालय में पल रही अपनी बेटी से मिलने जा रहा है, लेकिन इसी बीच रास्ते में उसकी मुलाकात एक पुलिस अफसर से होती है, या उन दोनों के बीच में एक साठगांठ होती है, जिसके के तहत कुछ एक कंक्लूजन निकाला जाता है जिसमें कि किसी का भी आ, मतलब कटे ना, मतलब सीधी सी बात है, पुलिस वालों का भी काम हो जाए और इसका भी काम हो जाए। फिल्म की पूरी कहानी एक रात में सिमटी हुई है। ऐसे में इस मूवी को देखने का एक अलग ही मज़ा है। कैथी अगर आपने देखी हुई है तो आपको भी ये चीज़ पता होगी। लेकिन हाँ, इस समय ओपनिंग डे कलेक्शन को लेकर तो कोई भी चीज़ मतलब सही तरीके से नहीं कही जा सकती कि क्या होने वाला है। तो देखना ये होगा कि ओपनिंग डे कलेक्शन कैसा निकल कर आता है और भोला दर्शकों के दिलों में छाप छोड़ पाती है या नहीं। मेरे इस वीडियो में फिलहाल इतना ही। जय हिंद, जय भारत।